हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का। आप देख रहे हैं wah simple, मैं आपके साथ शमशाद हुसैन। बिहार से चार अपडेट बहुत ही महत्वपूर्ण निकल कर आ रहा है जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। ये चारों अपडेट बड़े ही काम का है, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर हम बात करें चार अपडेट वो क्या-क्या है जो आपको जानना है इस वीडियो में, तो पहला अपडेट पंचायत चुनाव को लेकर है, दूसरा अपडेट राशन कार्ड को लेकर है और तीसरा लॉकडाउन को लेकर और चौथा जो यहाँ पर बाढ़ राहत में 6000 रुपया मिलेगा। ठीक है, तो चारों अपडेट के बारे में हम बारी-बारी से बात करते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं पहला अपडेट से, जो कि यहाँ पर पंचायत चुनाव को लेकर है। इससे पहले आपको बता दें, आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको बिहार से रिलेटेड बहुत ही अच्छी अच्छी खबर आ, मिलती रहती है। तो पंचायत चुनाव को लेकर यहाँ पर जो अपडेट निकल कर आ रहा है, सबसे पहले वो हम जान लेते हैं। ठीक है, कार्यकाल खत्म होने से पहले शुरू हो सकती है पंचायत चुनाव। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी कोरोना का समय है और ऐसे में जो पंचायत चुनाव है वो अभी तक उसका कोई फिक्स डेट नहीं निकाला गया है। तो क्या कुछ खबर निकल कर आ रहा है, आइए जानते हैं हम विस्तार से। पंचायत चुनाव भले ही समय पर न हो, पर इसकी प्रक्रिया कार्यकाल समाप्त होने से पहले शुरू हो सकती है, ऐसा आशंका जताया जा रहा है। 15 जून को पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल समाप्त हो रहा है, यानी 15 जून को जो पंचायत के जो प्रतिनिधि हैं उनका कार्यकाल समाप्त हो, हो जा रहा है। यदि चुनाव की प्रक्रिया शुरू नहीं होती है तो राज्य सरकार को अध्यादेश लाकर पंचायती राज्य कानून में संशोधन करना होगा। अब तक अध्यादेश लाने की कोई तैयारी नहीं है। ऐसे में संभावना जताई जा रही है कि 15 जून से पहले चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो सकती है, यानी 15 जून से पहले चुनाव की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो सकती है। पंचायती राज प्रतिनिधियों ने करीब ढाई लाख पदों के लिए प्रत्येक पाँच वर्ष पर चुनाव होता है। बिहार में आठ हज़ार तीन सौ छियासी ग्राम पंचायत है। निर्वाचन की प्रक्रिया छः पदों के लिए होती है। इनमें मुखिया, सरपंच, पंच, वार्ड सदस्य, पंचायत समिति सदस्य और जिला पार्षद के पद पर शामिल हैं। पिछले दफे आपको बता दें, जो पिछले दफे चुनाव हुआ था, उन पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल अगले महीने 15 तारीख को समाप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर कोरोना की वजह से चुनाव की प्रक्रिया अभी तक शुरू नहीं हो पाई है, जबकि कार्यकाल समाप्त होने के अब चंद दिन ही शेष बच गए हैं। 15 से पहले आ, लाना होगा अध्यादेश। चुनावी प्रक्रिया शुरू नहीं होने की सूरत में पंचायती प्रतिनिधियों को कार्यकाल समाप्त होने से पहले सरकार को अध्यादेश लाना होगा। अध्यादेश के जरिए सरकार पंचायती राज कानून में संशोधन करते हुए पंचायत प्रतिनिधियों को मिले अधिकार बीडीओ और डीडीसी को दे सकती है। यहाँ पर आपको बता दें, यह व्यवस्था कब तब तक प्रभावी रहेगी जब तक नए पंचायत प्रतिनिधि नहीं चुन लिए जाते हैं। यदि अध्यादेश आता है तो फिर चुनाव में कई महीने का वक्त लग सकता है। विधि विभाग की सहमति के बाद कोई अध्यादेश जारी होता है। कैबिनेट से भी इसकी मंजूरी लेनी पड़ती है। सूत्रों के मुताबिक अब तक इसको लेकर कोई तैयारी नहीं हुई है। ऐसे में संभावना जताई जा रही है कि सरकार पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यकाल समाप्त होने से पहले चुनावी प्रक्रिया को शुरू कर सकती है और डेढ़ दो महीने में इसे पूरा कराया जा सकता है। यानी आप समझ सकते हैं कि इनका जो कार्यकाल समाप्त होगा उससे पहले ही चुनावी जो प्रक्रिया है वो शुरू हो सकती है। अब चलिए यहाँ पर आपको बता दें जो दूसरा अपडेट निकल कर आ रहा है ये राशन कार्ड के रिगार्डिंग है। यहाँ पर जो जिनके पास भी राशन कार्ड नहीं है उनके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण और अच्छी खबर है। अब तक हमें पता है कि हमें राशन कार्ड बनाने के लिए आरटीपीएस के ऑफिस जाना पड़ता है, यानी अपने ब्लॉक के आरटीपीएस काउंटर पर जाना पड़ता है। वहाँ पर फॉर्म को भरकर फिल करके चाहे प्रपत्र क हो ख हो जमा करना पड़ता है, उसके बाद ही आपका राशन कार्ड निर्गत हो पाता है। लेकिन ये इतना आसान नहीं है, चूँकि जो आरटीपीएस काउंटर है वहाँ पर साल भर यानी वन ईयर्स एनी टाइम यहाँ पर आपका राशन कार्ड का ऑनलाइन आवेदन नहीं लिया जाता है। एक लिस्ट निकलता है, डेट निकलता है, उस पर्टिकुलर डेट में ही आपको आवेदन मांगा जाता है। लेकिन आ, कई लोग ऐसे भी हैं जो आवेदन दे तो देते हैं लेकिन उनका आ, जो आवेदन है वो रिजेक्ट हो जाता है, उनका राशन कार्ड नहीं बन पाता है और बड़े परेशान हो जाते हैं। तो और अभी कोरोना की स्थिति है, कोरोना की स्थिति के कारण लोग राशन कार्ड बनवा भी नहीं सकते हैं, ब्लॉक भी नहीं जा सकते हैं। और यहाँ पर अगर कोई व्यवस्था मिल जाए उत्तर प्रदेश की तरह, जिस तरह उत्तर प्रदेश में आप घर बैठे ही ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं राशन कार्ड के लिए, तो बहुत ही अच्छी खबर होती। ठीक है, तो ये अच्छी खबर निकल कर आ रही है कि अब जो राशन कार्ड वो आप घर बैठे बना सकते हैं। यहाँ पर बताया जा रहा है कि कोरोना काल में राशन कार्ड के लिए लाभुकों को अब आरटीपीएस काउंटर का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। वे अब घर बैठे नया राशन कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसको लेकर आपूर्ति विभाग ने निर्देश जारी कर दिया है। नए राशन कार्ड के लिए लाभुकों को विभाग के द्वारा जारी वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। इसके लिए वेबसाइट पर छः स्टेप में सूचनाएं आपसे मांगी गई हैं जिसको अपलोड करना है। और यहाँ पर बता दें हम आपको कि सबसे पहले आप उससे आवेदन करने से पहले आप जान लीजिए कि आप पात्रता रखते हैं या नहीं। तो कौन से लोग हैं जिनको इस यो, योजना का लाभ मिलेगा, बोले तो उनको राशन कार्ड के लिए वो अर्हता रखते हैं यानी अप्लाई कर सकते हैं। तो नया राशन कार्ड सिर्फ पात्र लाभुकों का ही बनेगा, वैसे लाभुकों का नहीं बनेगा जो आयकर अदा करते हो यानी इनकम टैक्स अदा करते हो। ठीक है, साथ ही साथ इसके अलावा व्यवसायिक कर तीन कमरे या उससे अधिक पक्का कंक्रीट छत युक्त मकान, यानी तीन कमरे से अधिक अगर पक्का मकान है या गृहस्थी जो स्वयं की स्वामित्व की हो। ठीक है, परिवार के किसी सदस्य की अगर मासिक आय बीस हज़ार रुपये है तो यहाँ पर वो लोग भी आवेदन नहीं कर सकते हैं। और साथ ही साथ दो पहिया वाहन, रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन उपलब्ध हो और चार पहिया वाहन हो तो इसको इस योजना का लाभ नहीं मिल सकता है। देखिए, आप में से बहुत सारे लोग पूछते हैं ना कि सर हमारे साथ ऐसा है वैसा है, डीलर प्रॉब्लम कर रहा है और अनाज कम दे रहा है। तो देखिए, कई बार ऐसा होता है ना, चूँकि ये बिहार है आप जो राशन कार्ड के लिए अर्हता नहीं रखते हो, ठीक है। अभी हम देखेंगे यहाँ पर तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास राशन कार्ड है लेकिन वो राशन कार्ड की अर्हता नहीं रखते, यानी राशन कार्ड के लायक वो नहीं हैं। उनके पास तीन चार कमरे के मकान भी हैं, दो पहिया वाहन भी है, साथ ही साथ रेफ्रिजरेटर, फ्रिज, कूलर भी है, बीस हज़ार से ज़्यादा परिवार में इनकम भी है, लेकिन उनके पास भी राशन कार्ड है। तो इसकी पावर है आपके डीलर के पास कि वो आपका राशन कार्ड से नाम हटा सकता है। तो यहाँ पर जनता की भी गलती है, जो बिहार के लोग हैं, निवासी हैं, उसकी भी गलती है कि वो आ, राशन कार्ड की अर्हता नहीं रखते हैं, फिर भी वो राशन कार्ड रखे हुए हैं। तो अगर इसके इस क्राइटेरिया के अंदर आप आते हैं तो आप राशन कार्ड के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले आपको बता दें कि अभी तक हालांकि यहाँ पर आ, कहा गया है, न्यूज़पेपर में भी कहा गया है, ख़बर में भी कहा गया है, आप आर्टिकल उठाकर देखेंगे तो वहाँ पर भी कहा गया है कि ऑनलाइन लिया जाएगा। लेकिन ये बिहार है, यहाँ पर कोई भी काम अगर सरकार की तरफ से निर्देश दिया जाता है या फिर कहा जाता है तो उसको कम से कम पूरा होने में साल भर दो साल टाइम लग ही जाता है। अभी उत्तर प्रदेश में ऑनलाइन घर बैठे आप कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर आपको कहा गया है कि आप ऑनलाइन घर बैठे कर सकते हैं, लेकिन आप जब भी कोई वेबसाइट पर जाकर आप देखोगे, चाहे वो सर्विस प्लस हो या फिर बिहार राज्य खाद्य एवं असैनिक आपूर्ति विभाग निगम का वेबसाइट हो या स्टेट बिहार का जो गवर्नमेंट का साइट है वो हो या फिर जन वितरण अन्न का हो या फिर ई का हो, कहीं पर भी इसका मैंने चेक किया, लिंक अभी तक जारी नहीं किया गया है, ठीक है। तो अभी लिंक जारी नहीं किया गया है, सिर्फ आर्टिकल में आप देख रहे हो, बहुत सारे यूट्यूब पर फेक वीडियो आपको मिल रहे हैं कि आप घर बैठे ऑनलाइन अब आवेदन कर सकते हो राशन कार्ड के लिए। इस तरह का आपको बहुत सारा वीडियोज मिल रहा है जिसमें थंबनेल में, टाइटल में ये आपको देखने को मिल रहा है कि आप घर बैठे आप जो है बिहार में राशन कार्ड अप्लाई कर सकते हो। लेकिन इसकी सच्चाई यही है कि अभी आप घर बैठे ऑनलाइन नहीं कर सकते हो, ऐसा कोई भी लिंक, ऐसा कोई भी साइट अभी नया जारी नहीं किया गया है, ये आपको सच्चाई है। चलिए अब तीसरा और अपडेट की तरफ आपको बता दें तो तीसरा अपडेट जो है वो लॉकडाउन है। जैसा कि आप सभी जानते हैं बिहार में लॉकडाउन जो है पाँच मई से ही चल रहा है, ठीक है। पाँच मई से ही यहाँ पर लॉकडाउन लगाया गया है, फर्स्ट फेज़ में, सेकेंड फेज़ में, ठीक है। अब इसको आ, आ, इसको जो है और बढ़ाने की आ, बात कही जा रही है, ऐसा मतलब आसार दिख रहा है, सरकार की तरफ से भी कोई ऐसा निर्देश नहीं है, आसार दिख रहा है, न्यूज़ की माने, रिपोर्ट्स की माने, सरकार की माने तो ये आसार दिख रहा है कि जिस तरह से मतलब आ, कोरोना का यहाँ पर जो आ, आ, जो कम हुआ है, जो संक्रमण दर है उसमें जो है चैन को तोड़ा गया है, संक्रमण दर जिस तरह से कम यहाँ पर पाया जा रहा है तो उस हिसाब से लगता है कि इसका आसार थोड़ा सा ज़्यादा, यानी आपको लॉकडाउन एक तारीख को जो है रखा गया था, लेकिन और बढ़ सकता है हफ्ते दिन, लेकिन उसमें आपको रियायत मिल सकता है। क्या कुछ यहाँ पर खबर निकल कर आ रहा है? कोरोना संक्रमण के घटते मामले को देखते हुए राज्य सरकार कुछ नई छूट के साथ बिहार में लॉकडाउन की समय सीमा को एक सप्ताह यहाँ पर बढ़ा सकती है। इस दौरान प्रतिबंधों में ढील दी जाएगी ताकि लोगों को कम दिक्कत हो। दूसरी लहर के दौरान लगाए गए लॉकडाउन तीन की मियाद एक जून को समाप्त हो रही है। माना जा रहा है कि एक दो दिनों में आपदा प्रबंधन समूह की बैठक में प्रतिनिधियों में ढील दिए जाने को लेकर अंतिम निर्णय लिया जाएगा। आपको बता दें, यहाँ पर 5 मई से लॉकडाउन लगाया गया है। कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए राज्य सरकार ने 5 मई से बिहार में लॉकडाउन को लगा रखा है। लॉकडाउन का प्रथम चरण 15 मई तक था, बाद में इसे 25 तारीख तक बढ़ा दिया गया। हालात की समीक्षा के बाद सरकार ने एक सप्ताह और इसको बढ़ा दिया, जो कि 1 जून तक इसको कर दिया था। बिहार में लॉकडाउन 3 है जो 1 जून तक प्रभावी है, यानी जो लोगों को ऐसा लग रहा है कि 1 जून को ये खत्म हो जाएगा, लेकिन आसार है कि यहाँ पर आपको दुकानें खुल सकती है और कुछ कुछ यहाँ पर आपको छूट दिया जा सकता है। तो सूत्रों के मुताबिक अगर हम माने तो लॉकडाउन 4 में प्रतिबंधों में ढील दी जा सकती है। अभी शहरी क्षेत्रों में आवश्यक सामान से जुड़ी दुकानों को सुबह 6 से 10 बजे तक खोलने की इजाज़त है। वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में यह समय सीमा दिन के 8 से दोपहर 12 बजे तक है। माना जा रहा है कि समय सीमा को बढ़ाया जा सकता है। वहीं कपड़े और दूसरी दुकानों को भी खोलने का इजाज़त मिल सकता है। हालांकि बस और सार्वजनिक परिवहन में अन्य सेवाओं के क्षमता के पचास प्रतिशत लोगों को ही सफर करने की अनुमति दी जाएगी। इसको लेकर फिलहाल अभी इसको लेकर मतलब कोई इसका सिस्टम बदलने को कोई संभावना नजर नहीं आ रही है। ठीक है, तो यहाँ पर एक सप्ताह के लिए फिर बढ़ाया जा सकता है, ऐसा आसार है, लेकिन वहाँ पर काफ़ी कुछ छूट देखने को आपको यहाँ पर मिल सकता है लॉकडाउन को लेकर। आइए चौथा अपडेट के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी पिछले दो दिनों से काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही थी। बारिश के कारण लाइट वगैरह नहीं रहने के कारण हमने भी दो दिन से वीडियो नहीं बना पाया। और यहाँ पर पिछले साल जैसे कि बाढ़ राहत में आपको आप लोगों को जो भी ज़िला इस बाढ़ के चपेट में आ रहे थे वहाँ पर सरकार की तरफ से यानी आपदा विभाग की तरफ से यहाँ पर छः हज़ार रुपया उनके खाते में डायरेक्ट दिया गया था। बहुत सारे लोग हैं जिनके खाते में अभी तक जो छः हज़ार रुपये नहीं दिया गया, तो फिर से ये छः हज़ार रुपये मिलेगा। तो आपको बता दें, हाँ जी हाँ, आपको फिर से ये छः हज़ार रुपये मिलेगा। ठीक है, इसके लिए डाटा कलेक्ट जो है यानी आपका आधार कार्ड, आपका आ, photo, documents, voter ID card जो भी मांगा जा रहा है आ, वार्ड पार्षद के द्वारा या सरपंच के द्वारा, मुखिया के द्वारा, जिस भी क्षेत्र से आप रह रहे हो जहां पर आपका पिछले साल बाढ़ आया था और लगातार वहां पर हर साल बाढ़ आते रहता है, तो ऐसे में लेकर जो डाटा है उसको कलेक्ट किया जा रहा है या फिर पिछले डाटा के अनुसार ही आपको छः हज़ार रुपया सेंड कर दिया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ वेरीफाई करके कि अगर आपका जिला बाढ़ क्षेत्र के तहत आता है तो ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पर कि बहुत सारे वीडियोज़ आपको फेक मिल रहे होंगे जहाँ पर यह बताया जा रहा होगा कि आपको यहाँ पर ऑनलाइन लिस्ट आप निकाल लीजिए बाढ़ राहत का, तो यहाँ पर आपको बता दें, साफ क्लियर कर दें कि कोई भी ऐसा ऑनलाइन साइट नहीं है जहाँ पर आप लिस्ट निकाल सकते हो। उसके लिए यूजर आईडी और पासवर्ड की आवश्यकता पड़ती है जो आपके पास नहीं होता है, विभाग के पास होता है, ब्लॉक के पास होता है, उनके कर्मचारी के पास होता है, और वही जो है यहाँ पर किसी भी तरह का अपडेट का काम हो या फिर नया इसमें नाम ऐड करना हो वही काम कर सकते हैं। साथ ही साथ लिस्ट भी उनके पास होता है। अगर आप लिस्ट चाहते हैं कि हमें लिस्ट कहाँ से मिले, हमारा नाम है नहीं है, तो आप अपने नज़दीकी जो आपके गाँव के मुखिया हैं, सरपंच हैं या फिर आपके वार्ड पार्षद हैं, उनसे आप जाकर के कॉन्टैक्ट कर सकते हो, संपर्क कर सकते हो। तो ये थे कुछ आज के लेटेस्ट अपडेट। यहाँ पर चार महत्वपूर्ण अपडेट हमने आपको बता दिया। I hope, आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लेकर आते रहते हैं। ठीक है, और यहाँ पर कोई भी वीडियो आपको फेक नहीं मिलता है, सभी वीडियो का सत्यता यहाँ पर खुद से जांच लिया जाता है, उसके बाद ही आपके सामने उसको पेश किया जाता है। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो को फ्रेश टॉपिक के साथ। किसी भी तरह का आप अगर सवाल पूछना चाहते हैं या किसी टॉपिक पर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट में हमसे आ, लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं। आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो नहीं किया तो वहाँ भी आप फॉलो करके हमसे बातें कर सकते हो। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो को फ्रेश टॉपिक के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए, गुड बाय, टेक केयर, खुद का और खुद अपने परिवार का ख्याल रखिए।